मज़ेदार सा मटर गोश्त रेडी है। आप इसकी थिकनेस भी देख सकते हैं। अगर आपने रोटी के साथ खाना है तो आप इतनी थिकनेस रख सकते हैं। और अगर आपने चावलों के साथ खाना है तो आप शोरबे को थोड़ा सा पतला कर लीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बनाएँगे मज़ेदार सा मटर गोश्त। मटर गोश्त बनाने के लिए गोश्त मैं लूँगी आधा किलो, मटर आधा किलो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, प्याज दरमियाने साइज़ के तीन, टमाटर दरमियाने साइज़ के दो, अदरक का इतना सा मैंने एक पीस लिया है और इसको मैंने चॉप कर लिया है। लहसुन भी इस साइज़ का मैंने एक लिया है, एक लहसुन हम इस्तेमाल कर रहे हैं। सब्ज़ मिर्च तीन, ऑयल एक कप। और जो स्पाइसेस मटर गोश्त बनाने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे वो है नमक half tablespoon, red chilli half tablespoon, हल्दी वन टीस्पून, काली मिर्च हाफ टी स्पून, कलौंजी हाफ टी स्पून, ज़ीरा हाफ टेबल स्पून, गरम मसाला हाफ टेबल स्पून, जायफल और जावित्री का पाउडर हाफ टी स्पून, गरम मसाला पाउडर हाफ टेबल स्पून और कसूरी मेथी हाफ टेबल स्पून। एक देगची के अंदर मैंने गोश्त डाल दिया है और अब इसके अंदर ये प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन ये सब कुछ शामिल करेंगे। और साथ ही इसके अंदर सारे के सारे जितने जो भी स्पाइसेस थे ये सारे शामिल करेंगे। इसके बाद हम पानी डालेंगे। और अब हम गोश्त को पकने के लिए रख देंगे। आप जितने भी स्पाइसेस हैं, नमक, मिर्च, हल्दी, गरम मसाला, सब कुछ आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसको पकने के लिए रख देंगे। गोश्त को बॉयल आ गया है और इतनी मज़ेदार सी मसालों की खुशबू आ रही है। अब हम इसको हिलाएंगे और 20 मिनट के लिए दरमियानी आंच पर पकने के लिए रख देंगे।
गोश्त में मैंने ऑयल शामिल कर दिया है और अब इसको अच्छी तरह से भुनूँगी तब तक, जब तक प्याज और लहसुन अच्छी तरह से मिक्स नहीं हो जाते। हंडिया वही अच्छी लगती है जिसमें प्याज और लहसुन जो है वो शोरबे में नज़र ना आए। तो इसलिए हम इसको भुनेंगे अच्छी तरह से ताकि प्याज और लहसुन मिक्स हो जाएँ और उसके बाद हम मटर शामिल करेंगे। प्याज और लहसुन बहुत अच्छी तरह से मिक्सअप हो गया है और जैसा कि आप देख सकते हैं, इसको इतनी देर तक भुना है कि जब तक प्याज और लहसुन मिक्स नहीं हो जाते। अब हम इसमें मटर शामिल करेंगे। और मटर को भी तीन चार मिनट के लिए भुनेंगे और उसके बाद पानी थोड़ा सा डाल के इसको पकने के लिए रख देंगे दस मिनट के लिए। मटर भी अच्छी तरह से भुन गई है और अब मैं इसमें पानी शामिल करूँगी। और अब दस मिनट के लिए पकने के लिए रख दूँगी। मटर भी पक के रेडी हो गई है और मज़ेदार सा मटर गोश्त ऑलमोस्ट रेडी है। अब लास्ट में मैं कसूरी मेथी शामिल करूँगी और धनिया शामिल करूँगी। और इसको तीन मिनट के लिए दम की आंच पे रखूँगी और उसके बाद डिश आउट करूँगी। मज़ेदार सा मटर गोश्त रेडी है। आप इसकी थिकनेस भी देख सकते हैं। अगर आपने रोटी के साथ खाना है तो आप इतनी थिकनेस रख सकते हैं और अगर आपने चावलों के साथ खाना है तो आप शोरबे को थोड़ा सा पतला कर लीजिएगा और ज़रूर बनाइएगा और कमेंट्स में बताइएगा कैसा बना। अल्लाह हाफिज़।